नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pathfinder Study Point में और मैं Diwakar Gupta आपका स्वागत करता हूं। चैनल पे लगातार वीडियोस अपलोड हो रहे हैं। सामान्य विज्ञान, जीव विज्ञान, सामान्य हिंदी का पूरा पैकेज, Current affairs और जो भी इम्पोर्टेंट है आने वाली परीक्षाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं लगातार सभी एग्ज़ाम्स के वीडियो, एग्ज़ाम से related topic wise video upload कर रहा हूं। अगर आपको वो पसंद आ रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को और अपने दोस्तों के बीच शेयर करिए, जिससे अधिक से अधिक लोगों को Study मटेरियल मिल सके और उनको भी लाभ हो सके। तो दोस्तों, आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका उड़ान इंडिया में। मैं Diwakar Gupta एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। Science & Technology की सीरीज़ सेवन में आज मैं आपके सामने विज्ञान की जो विभिन्न शाखाएं होती हैं, साइंस से रिलेटेड जो भी उसके ब्रांचेज होती हैं और उनमें किस चीज़ की Study की जाती है। जैसा कि आप जानते हैं कि कोई भी एग्ज़ाम हो, कोई भी वनडे एग्ज़ाम हो, चाहे UPPSC का हो, चाहे SSC हो, एनडीए, सीडीएस या टीचिंग से रिलेटेड कोई एग्ज़ाम्स हो, तो साइंस से अगर एक क्वेश्चन ज़रूर आता है तो ये आता है कि उनके कोई ना कोई ब्रांच पूछ ली जाती है और उसमें किस चीज़ का अध्ययन करते हैं, किस चीज़ की Study करते हैं, इसके बारे में उसके उसमें क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलता है। तो आज के वीडियो में हम जो है लगभग सौ से अधिक ब्रांचेज जो बहुत इम्पोर्टेंट है साइंस की, उसके बारे में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं एकोस्टिक्स। एकोस्टिक जो कहते हैं इसको ध्वनि से संबंधित अध्ययन को कहते हैं। ध्वनि यानी साउंड, साउंड से रिलेटेड जो Study होती है उसको हम एकोस्टिक में अध्ययन करते हैं। फिर एंथ्रोपोलॉजी आप लोग जानते हैं बहुत कॉमन है। एंथ्रोपोलॉजी में क्या होता है, मानव के विकास का अध्ययन होता है। मानव के विकास का अध्ययन यानी ह्यूमन इवोल्यूशन, मानव कपी अवस्था में किस तरह से था और उसके विभिन्न रूप कौन से थे, किस एरा में उसमें क्या खासियत थी, तो इन सब का जो अध्ययन होता है वो हम एंथ्रोपोलॉजी में करते हैं। फिर उसके बाद अगर हम एस्ट्रोलॉजी की बात करें तो एस्ट्रोलॉजी आप जानते हैं कि नक्षत्र विज्ञान को एस्ट्रोलॉजी कहते हैं। तो मानव जीवन पर जो नक्षत्रों का प्रभाव पड़ता है, मतलब ग्रह नक्षत्रों का जो प्रभाव पड़ता है, जिसको हम ज्योतिष विज्ञान भी कहते हैं हिंदी में, तो उसको हम जो है एस्ट्रोलॉजी में उसका अध्ययन करते हैं। फिर एस्ट्रोनॉमी इसी प्रकार होता है। एस्ट्रोनॉमी में क्या होता है, एंड्रो एस्ट्रोनॉमी में सभी खगोलीय पिंड, चाहे वो ग्रह हो, नक्षत्र हो, आ, तारे हो या कुछ भी हो, जो भी खगोलीय पिंड होते हैं उनके अध्ययन को हम एस्ट्रोनॉमी कहते हैं।
फिर हाइपोलॉजी या हिप्नोलॉजी जो होता है, ये क्या होता है? नींद का अध्ययन, यानी हमारी स्लीप का, निद्रा विज्ञान भी इसे हम कह सकते हैं। तो नींद के अध्ययन को हाइपोलॉजी या हिप्नोलॉजी कहते हैं। एस्ट्रोफिजिक्स जो होता है, क्या होता है? आकाशीय पिंडों के भौतिक एवं रासायनिक गुणों का अध्ययन। मतलब जैसे सूर्य है, चंद्रमा है, ये सब आकाशीय पिंड है, तो इनके जो फिजिकल एवं केमिकल प्रॉपर्टीज़ का अध्ययन होता है वो हम एस्ट्रोफिजिक्स में कहते करते हैं। फिर एग्रोस्टोलॉजी जो होता है, इसमें घासों का अध्ययन करते हैं, मतलब ग्रासेज का अध्ययन जो होता है वो हम एग्रोस्टोलॉजी में करते हैं। एक्रोलॉजी, एक्रोलॉजी में किलनी और घुन, किलनी और घुन आप जानते हैं कि ये सूक्ष्म मतलब छोटे जंतु हैं जो किलनी तो जो है पशुओं में जो है पाई जाती है, विशेषकर जो है कुत्तों में और घोड़ों और सब में जो है, तो वो उनका खून चूसती है, उनकी स्किन में चिपके रहते हैं। और इसी प्रकार घुन आप जानते हैं अनाज में लगता है, तो जो अनाज को खा जाता है, या हमारे जो है लकड़ियों में, खिड़की दरवाजों में, तो इनके जो अध्ययन को कहते हैं उसको क्या कहते हैं? एक्रोलॉजी। इनमें से जो चीज़ें आपको ना पता हो या आप पहली बार सुन रहे हो, उसको आप ज़रूर से नोट करते रहिएगा, क्योंकि इसमें से एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा। कोई भी एग्ज़ाम हो, एक क्वेश्चन साइंस का जो है, साइंस के ब्रांचेस से फिक्स होता है। आर्थ्रोलॉजी, आर्थ्रोलॉजी जैसे कि होता है तो हड्डियों के जोड़ों का अध्ययन, हड्डियों के जोड़ों का जो अध्ययन होता है, ज्वाइंट्स, ज्वाइंट्स होता है, joints of bone, joints of bones के अध्ययन को हम आर्थ्रोलॉजी कहते हैं। फिर बायोमेट्री, तो यहाँ पर समझिए बायो यानी जीव और मेट्री मतलब उसको मापन, यानी गणितीय विधियों से जंतुओं का अध्ययन, यानी गणितीय विधियों के द्वारा जो है किस जीव जंतुओं के अध्ययन को हम बायोमेट्री कहते हैं। फिर कार्डियोलॉजी, तो कार्डियोलॉजी जैसा कि आप जानते हैं कार्डिक मतलब हृदय होता है, तो हृदय और उससे संबंधित रोगों के अध्ययन को हम कार्डियोलॉजी कहते हैं। फिर कंकोलॉजी में, कंकोलॉजी में मोलस्का संघ, जो मोलस्का संघ होता है जंतु विज्ञान का, उसके अंतर्गत सीप, शंख, सीपी, जो भी घोंघा, इस तरह के जो जीव आते हैं जो मोलस्का संघ से संबंधित होते हैं, उनका अध्ययन हम कॉन्कोलॉजी में करते हैं। फिर क्रोनोलॉजी की बात करते हैं तो क्रोनोलॉजी जो है में काल निर्धारण, मतलब टाइम का, समयावधि या काल निर्धारण का अध्ययन हम क्रोनोलॉजी में कहते हैं। क्रोनोलॉजी को इस तरह से लिखा जाता है।
जैसे पिछले जो कई काल होते हैं, जैसे मीसोजोइक एरा, सीनोजोइक एरा, फिर उसमें इपॉच आते हैं काल, तो इनके जो निर्धारण होता है कि कौन सा पर्मियन कौन सा काल था, सेलोरियन कौन सा था, जुरैसिक कौन सा काल था, तो जो काल निर्धारण का विज्ञान होता है उसका वो जो है क्रोनोलॉजी कहलाता है। फिर क्रिमिनोलॉजी, जैसा कि आपको पता है क्रिमिनल से का ही अध्ययन जो है, यानी अपराध एवं अपराधियों के अध्ययन को हम क्रिमिनोलॉजी कहते हैं। सिरेमिक्स, सिरेमिक जानते हैं, सिरेमिक के बर्तन होते हैं, तो मिट्टी के बर्तन बनाने की कला और इससे संबंधित विज्ञान जो है ये सिरेमिक्स कहलाता है। कीमोथेरेपी या केमोथेरेपी, तो रासायनिक यौगिकों से रोगों का उपचार, विशेषकर कैंसर का उपचार, कैंसर के उपचार के को भी जो है जो विकिरणों द्वारा उपचार किया जाता है उसको भी उसको भी हम केमोथेरेपी कहते हैं। कॉस्मोलॉजी, जैसे आप जानते हैं कॉस्मॉस मतलब क्या होता है, ब्रह्मांड, तो समस्त ब्रह्मांड का जो अध्ययन होता है वो कॉस्मोलॉजी कहला जाता है। फिर क्रोमेटोलॉजी, क्रोमेटोलॉजी में हम कलर्स का अध्ययन करते हैं, यानी विभिन्न रंगों के अध्ययन को हम का किसमें करते हैं, क्रोमेटोलॉजी में। इसी तरह से क्रायोजेनिक्स, क्रायोजेनिक मतलब क्या होता है, निम्न तापी ईंधन वगैरह को जो उसको कहते हैं, तो निम्न ताप के विभिन्न अनुप्रयोगों का अध्ययन हमको जो है क्रायोजेनिक्स में कहलाता है। जैसे आजकल बात होती है क्रायोजेनिक इंजन जो है, तो क्रायोजेनिक इंजन क्या होता है, जिसमें निम्न तापी ईंधन भरा जाता है, जैसे लिक्विड नाइट्रोजन वगैरह, तो उनका जो अध्ययन होता है वो क्रायोजेनिक्स कहलाता है। इसी प्रकार से साइटोलॉजी, साइटोलॉजी को हम अगर दूसरे शब्दों में लिखें तो सेल Biology कह सकते हैं, यानी को जैव कोशिकाओं के जनन एवं विकास का अध्ययन, यानी सीधे सीधे कोशिकाओं का जो संपूर्ण अध्ययन होता है वो साइटोलॉजी कहलाता है। फिर अगला है लिथोग्राफी, कई बार पूछा गया है, लिथो जहां भी शब्द जुड़ा हो आप उसका मतलब समझ लीजिए, लिथो जो है पत्थर के लिए प्रयोग होता है, तो लिथोग्राफी जो है शिलालेखों का अध्ययन या शिला तथा पत्थरों का अध्ययन जो है, शिलाओं का अध्ययन जो है लिथोग्राफी कहलाता है। मेटीरियोलॉजी यानी मौसम का विज्ञान। मार्फोलॉजी, मार्फोलॉजी मतलब होता है कि किसी भी संरचना की जो आकृति एवं बनावट होती है, जो शेप एंड साइज होता है, जो ऊपर से दिखता है, उसको हम मार्फोलॉजी कहते हैं। तो इसमें क्या है, प्राणियों एवं पौधों, चाहे वो प्राणी मतलब चाहे वो जूलॉजी की बात करें या बॉटनी की बात करें, मतलब या तो हम प्लांट्स की बात करें या एनिमल्स की बात करें, तो उनकी जो बाहरी बनावट होती है और उनकी जो शेप होता है, शेप एंड साइज और जो उनकी बनावट होती है, इसके अध्ययन को हम मार्फोलॉजी कहते हैं। फिर मैमोग्राफी, मैमोग्राफी आप आजकल आप सुनते होंगे बहुत ज़्यादा फेमस हो गया है, क्योंकि जिस तरह से ब्रेस्ट कैंसर बढ़ रहा है समाज में, आजकल ब्रेस्ट कैंसर का कॉमन हो गया है स्त्रियों में, तो स्त्रियों के, के स्तन कैंसर की जांच करने की जो विधि होती है या जो क्रिया होती है, जो टेक्नोलॉजी होती है, उसको हम मैमोग्राफी कहते हैं। फिर मेटलर्जी, मेटलर्जी जो है अयस्क जो है विभिन्न धातुओं के अयस्क होते हैं जिनसे अयस्कों का निष्कर्षण किया जाता है। तो अयस्कों से धातु का निष्कर्षण या निकालने की जो क्रिया का अध्ययन होता है वो हम मेटलर्जी में आता है। माइकोलॉजी यानी कवक का अध्ययन यानी फंजाई का अध्ययन, फंगस का अध्ययन। मायोलॉजी मांसपेशियों या मसल्स का अध्ययन। मिथोलॉजी, जैसे आप जानते हैं कि मिथ हमारे कहते हैं मिथोलॉजी होता है यानी पौराणिक कथाओं का अध्ययन। पौराणिक कथाएं ऐसी होती हैं जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक सुनते सुनते जो है पहुंच जाती हैं और उनकी कोई शत प्रतिशत सत्यता की कोई जांच नहीं कर सकता है, फिर भी वो परंपरागत रूप से हमारे समाज में प्रसिद्ध होती है। तो मिथोलॉजी में हम पौराणिक कथाओं का अध्ययन करते हैं। फिर मेट्रोलॉजी, मेट्रोलॉजी में हम माप, मापन विज्ञान मतलब जो हम नाप तौल करते हैं उससे संबंधित जो सभी प्रक्रियाएं होती हैं उनको, उनका अध्ययन जो हम कहते हैं वो मेट्रोलॉजी में कहते हैं। फिर मेरमेकोलॉजी, तो चींटियों या एंट्स का जो है अध्ययन जो होता है मेरमेकोलॉजी में बहुत बार ये पूछा गया है मेरमेकोलॉजी। फिर मैस्टोलॉजी, जो पुरुष के जो है चेस्ट और निपल्स का अध्ययन होता है उसको मैस्टोलॉजी कहते हैं। फिर न्यूमिस्टिक्स, ये जो है सिक्कों का अध्ययन करने का विज्ञान होता है उसको न्यूमिस्टिक्स कहते हैं। और ये भी बहुत दो तीन बार आया है हुआ है, PCS में भी आया हुआ है कि सिक्के के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो न्यूमिस्टिक्स कहते हैं इसको। फिर न्यूमेरोलॉजी, न्यूमेरोलॉजी जैसे कि आप जानते हैं संख्याओं का अध्ययन को न्यूमेरोलॉजी कहते हैं। फिर निमेटोलॉजी यानी निमेटोड, निमेटोड्स में क्या आते हैं, रिंग वर्म, फ्लैट वर्म, ये सब आते हैं, यानी गोल कृमि का अध्ययन जो है निमेटोलॉजी कहलाता है। नेफ्रोलॉजी, नेफ्रॉन मतलब क्या होता है, किडनी, तो उसका अध्ययन क्या होता है, गुर्दा या वृक्क का अध्ययन नेफ्रोलॉजी कहलाता है। फिर नेफोलॉजी, बादलों का अध्ययन, क्लाउड्स, क्लाउड्स का अध्ययन जो है नेफ्रोलॉजी कहता है। नेमोलॉजी जो है ने नोमोलॉजी कानून का अध्ययन या लॉ का अध्ययन।
न्यूरोलॉजी मस्तिष्क से संबंधित, मस्तिष्क हुआ उसका जो यानी पूरा तंत्रिका तंत्र जो होता है, मस्तिष्क, स्नायु तंत्र या इनके कोई भी रोग होते हैं तो उस सबकी जो है न्यूरोलॉजी के अंतर्गत है। नीडोलॉजी पक्षी जो अपना घोंसला बनाते हैं उनके उन उस घोंसले बनाने के अभी जो वैज्ञानिक अध्ययन होता है उससे पक्षियों का स्वभाव और, और सब कुछ चीज़ें जानी जाती हैं, तो उसको हम नीडोलॉजी कहते हैं। फिर ओडोंटोलॉजी, दांतों के अध्ययन को हम ओडोंटोलॉजी कहते हैं। ऑब्स्टेट्रिक्स, ऑब्स्टेट्रिक्स जो है जो प्रसव होता है, प्रसूति जो होती है, मतलब बच्चा पैदा करने के लिए जो प्रक्रिया होती है, प्रसूति विज्ञान जिसे हम कहते हैं हिंदी में, तो इसी तकनीक को जो है ऑब्स्टेट्रिक्स कहते हैं। ऑस्टियोलॉजी जैसा कि नाम से स्पष्ट है, ऑस्टियो मतलब क्या होता है, हड्डी यानी बोन, तो हड्डियों के अध्ययन को क्या कहते हैं हम, ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। फिर ऑप्टिक्स, ऑप्टिक्स भी जो है बिल्कुल सिंपल है, नाम से ही पता चलता है कि प्रकाश के स्वभाव एवं गुणों के अध्ययन को हम ऑप्टिक्स कहते हैं। ऑप्थैल्मोलॉजी, ऑप्थैल्मोलॉजी में आँख और आँख से संबंधित कोई भी रोग होता है उसके अध्ययन को ऑप्थैल्मोलॉजी कहते हैं। और अगर ऑप्थैल्मोलॉजी का जो डॉक्टर होता है यानी विशेषज्ञ होता है उसको क्या कहते हैं, ऑप्थैल्मोलॉजिस्ट। ऑटोलॉजी, ओटोलॉजी, जहां भी ओटोलॉजी हो यानी समझ लीजिए कान, अच्छा यहाँ पे ऑटोलॉजी लिखा है, सॉरी यहाँ ओ तो नहीं, तो अस्तित्व के लक्षणों का अध्ययन जो है ये ओटोलॉजी कहलाता है। और ओटोलॉजी देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है जिसके बारे में मैं कह रहा था, तो ये क्या होता है, ये कान का अध्ययन होता है, ईयर का, हमारे कानों का अध्ययन जो है ओटोलॉजी आता है। ऑटोलॉजी आगे आ गया तो अस्तित्व का अध्ययन हो गया। ऑन्कोलॉजी, ऑन्कोलॉजी मतलब कैंसर, कैंसर या ट्यूमर का अध्ययन ऑन्कोलॉजी कहलाता है। ऑर्निथोलॉजी जो है पधु पक्षी के जीवन का अध्ययन, पक्षियों का जो है, जो पक्षी होते हैं उनके, उनके जीवन चक्र और उनके बारे में जो संपूर्ण अध्ययन होता है वो ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत करते हैं। फिर आटोराइनो लैरिंगोलॉजी, तो ये जिसको हम कहते हैं E N T, ear nose throat, यानी नाक कान गले के अध्ययन को क्या कहते हैं, आइटोरानी लैरिंगोलॉजी। लैरिंग्स क्या होती है, लैरिंग्स जो है, जब मैं उधर Biology वाले पढ़ा रहा था आपको पोर्शन, तो उसमें मैंने बताया था जो स्वर यंत्र होता है, जो गले में हमारे जो स्वर यंत्र होता है उसको लैरिंग्स कहते हैं। तो ऑटो, ओटो क्या होता है, कान होता है। राइनो क्या होता है, नाक, तो ये नाक कान गले यानी तीनों का अध्ययन जो इसको हम कहते हैं ईएनटी, इसका अध्ययन जो है ऑटोराइनोलैरिंगोलॉजी कहलाता है। फिर ऑर्गेनोलॉजी, ऑर्गन कैनोलॉजी यानी ऑर्गन मतलब तो भ्रूणावस्था में जीवों के विभिन्न अंगों के विकास का अध्ययन ऑर्गेनोलॉजी कहता है। मतलब ऑर्गन कैलोजी यानी ऑर्गनों के विकास का अध्ययन, ऑर्गन्स यानी अंगों के विकास का अध्ययन ऑर्गेनोलॉजी कहलाता है। पैथोलॉजी रोगों के निदान का अध्ययन होता है, जिसके अंतर्गत हम वायरस, बैक्टीरिया और मतलब किसी भी की जो जांच होती है, किसी भी रोग के निदान के लिए जांच होती है, उसका अध्ययन पैथोलॉजी के अंतर्गत। सेफोलॉजी, सेफोलॉजी बहुत ही विशिष्ट है, ये एक बार ही अब तक पूछा गया, लेकिन ये बहुत ही चुनाव में जो जनमत संग्रह होता है, जो चुनाव में जो हम एग्जिट पोल और ये सब सुनते हैं कि कुछ लोगों से खास जो है बातचीत करके ये पता लगाने की कोशिश की जाती है कि बहुमत किधर की ओर, मतलब लोगों का झुकाव किधर की ओर है, तो उसको, उसको उसके अध्ययन को सेफोलॉजी कहते हैं। फिर साइक्रेटिक, तो साइक्रेटिक जैसा कि पीछे भी आया था कि मस्तिष्क और उसके निदान का जो उपचार का है, ये जो है मस्तिष्क के रोगों का अध्ययन जो है साइक्रोटिक्स या जो है मस्तिष्क विज्ञान कहलाता है। फिर पेडियाट्रिक्स, पेडियाट्रिक्स में जो है बच्चों और बच्चों के संबंधी जो रोग होते हैं उन, उनका अध्ययन हम पेडियाट्रिक्स में कहते हैं। न्यूमेटिक्स में गैसों का अध्ययन किया जाता है, वायुमंडलीय गैसें जो होती हैं न्यूमेटिक्स में उसका अध्ययन करते हैं। पेनोलॉजी में बंदी गृहों में प्रबंधन का अध्ययन, मतलब जो जेल होती हैं, जेल के मैनेजमेंट का जो अध्ययन होता है वो कहाँ किया जाता है, पेनोलॉजी के अंतर्गत। फार्माकोलॉजी, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, फार्मा मतलब ही औषधि होती है, तो औषधि के निर्माण और उसके सिद्धांतों का अध्ययन फार्माकोलॉजी के। फिर फ्रेनोलॉजी, फ्रेनोलॉजी में स्कल, स्कल या खोपड़ी का अध्ययन, जब मैं स्केलेटन सिस्टम पढ़ा रहा था मैंने वहां भी इसका जिक्र किया था कि फ्रेनोलॉजी में खोपड़ी का अध्ययन या स्कल का अध्ययन होता है। पोमोलॉजी फलों का अध्ययन, पोमोलॉजी में सभी जो है फ्रूट्स का अध्ययन का पोमोलॉजी कहलाता है। फिर और हम कुछ विशिष्ट जो है देखते हैं क्या क्या होते हैं। पेडागॉगी, तो अध्यापन विद्या का अध्ययन, मतलब टीचिंग, टीचिंग मेथड का अध्ययन करना जो है पेडागॉगी कहलाता है। पेडोलॉजी मिट्टी का अध्ययन, सॉइल साइंस जिसे हम कह सकते हैं, सॉइल का अध्ययन। फिलोलॉजी भाषा का विज्ञान यानी लैंग्वेज साइंस, लैंग्वेज साइंस को जो है का अध्ययन जो है फिलोलॉजी में कहते हैं, और पेडोलॉजी में कहते हैं सॉइल या मिट्टी का विज्ञान कहते हैं। थिसियोलॉजी, थिसियोलॉजी में क्षय रोग का अध्ययन यानी टीबी, फिर पेट्रोलॉजी, पेट्रोलॉजी में शिला और पत्थर की उत्पत्ति का अध्ययन कहते हैं। मतलब शिला और पत्थरों की उत्पत्ति किस प्रकार हुई जो है इसके अध्ययन को हम पेट्रोलॉजी कहते हैं। पॉसोलॉजी, औषधि की मात्रा का प्रयोग का अध्ययन। जैसे फार्माकोलॉजी में हमने ये अध्ययन किया कि जो है कौन सी औषधि किस प्रकार बनाई जाएगी, उसके क्या गुण होंगे, लेकिन पॉसोलॉजी उसके एप्लीकेशन पे है कि अगर कोई बीमार है तो उसको कितने मिलीग्राम पैरासीटामॉल दिया जाना है उसके बॉडी वेट के हिसाब से, तो औषधि की जो मात्रा है उसका अध्ययन पॉसोलॉजी कहलाता है। फोंटिक्स, तो स्वर, स्वर की ध्वनियों एवं उनके उच्चारण का अध्ययन फोनोटिक्स कहलाता है। प्लाज्मोलॉजी, जीवाणु की कोशिकाओं का अध्ययन। जीवाणु जो होता है बैक्टीरिया, बैक्टीरियल सेल के अध्ययन को प्लाज्मोलॉजी कहते हैं। पेलियोलॉजी जो है प्राचीन शिलालेखों का अध्ययन। पेलियो का मतलब ही होता है पुरा, तो कहीं भी पेलियो शब्द अगर किसी के आगे लगा है तो इसका मतलब समझ लीजिए कि जो है इसका मतलब पुराने जो है अध्ययन, तो ये प्राचीन शिलालेखों के अध्ययन को पेलियोलॉजी कहते हैं। फिर फोटोलॉजी, फोटो का मतलब ही होता है प्रकाश, तो प्रकाश का अध्ययन फोटोलॉजी कहलाता है। साइनेकोलॉजी, साथ साथ उगने वाली पारिस्थितिकी का अध्ययन, मतलब ये इकोलॉजी की एक ब्रांच हो गई जिसमें एक साथ उगने वाली जो पारिस्थितिकी तंत्र हैं एक साथ विकसित होने वाले, तो उनके अध्ययन के उन मतलब एक साथ विकसित होने वाली प्रजातियां जो होती हैं उनके अध्ययन का को हम साइनेकोलॉजी कहते हैं। साउरोलॉजी, छिपकलियों का अध्ययन, छिपकलियों का अध्ययन के लिए विशिष्ट जो विज्ञान है उसका नाम है साउरोलॉजी। फिर टैक्सोनॉमी, टैक्सोनॉमी क्या होता है? वर्गीकरण, पौधों के वर्गीकरण का अध्ययन जो है टैक्सोनॉमी कहलाता है। इसी प्रकार अगर हम देखेंगे कैल्सीथेनिक्स, यानी कैल्सीथेनिक्स में सौंदर्य एवं शक्ति के संवर्धन की कला का अध्ययन जो कैल्सीथेनिक्स आता है। क्रिप्टोग्राफी, नक्शा बनाना या मैप बनाने की जो टेक्निक होती है, इसकी कला होती है, उसको क्रिप्टोग्राफी कहते हैं। डेमोग्राफी, मनुष्य के जैव एवं सामाजिक स्थिति का अध्ययन डेमोग्राफी में आता है। फिर कार्टोग्राफी, नक्शा बनाने की कला को क्रिप्टोग्राफी कार्टोग्राफी दोनों जो है लगभग एक ही जो है, है दोनों में ही मैप के बारे में बात की जाती है। एम्ब्रियोलॉजी, भ्रूण के विकास का अध्ययन होता है। एथिक्स क्या होता है? नीति या आचार के अध्ययन, मतलब कोई पॉलिसी या जो है कोई को, जो कोड्स बनाए जाते हैं उनके जो अध्ययन होते हैं उसको हम एथिक्स कहते हैं। इथोलॉजी मनुष्य जाति के परस्पर संबंध तथा इनकी विशेषताओं का अध्ययन जो होता है वो इथोलॉजी कहलाता है। इटियोलॉजी, इटियोलॉजी जो है रोगों का अध्ययन, रोगों के कारणों का अध्ययन या रोगों के जो है कारकों का अध्ययन इथियोलॉजी, इटियोलॉजी कहलाता है। एक्स Biology में क्या है, पृथ्वी से बाहर अगर जीवों की उत्पत्ति का जो अध्ययन किया जाता है, जैसे किसी और ग्रह पर, किसी और जो है उपग्रह पर, तो इन इस ये जो है एक्सोबायोलॉजी जो है विज्ञान की शाखा इसमें आती है। इकोलॉजी आप जानते हैं बहुत फेमस है, पेड़ पौधे और उनके जो बाहरी वातावरण के साथ जो अंतः संबंध होता है उसको इकोलॉजी कहते हैं, पारिस्थितिकी। यूजेनिक्स में जो है मानव जाति में जो है सुधार कर कर उससे जो है मनवांछित गुणों वाली जो है संतान की उत्पत्ति के लिए जो अध्ययन होता है उसको हम यूजेनिक्स कहते हैं। फिर एंटेमोलॉजी, एंटेमो का जो है एंटेमो साइंटिफिक शब्द है जिसका अर्थ होता है कीट, यानी कीट पतंगों का अध्ययन, कीड़ों का अध्ययन जो है एंटोमोलॉजी में। इपिडेमियोलॉजी, एपिडेमियोलॉजी ज्ञान का अध्ययन। जेनेटिक्स वंशानुगत गुणों का अध्ययन, जेनेटिक्स आप जानते हैं अनुवांशिकी विज्ञान भी कहते हैं इसको, तो वंशानुगत गुण या वंशानुगत लक्षणों के अध्ययन को जेनेटिक्स कहते हैं। जीनियोलॉजी में वंशावली या वंश परंपरा, जहाँ पर पूरी पूरी जो है किसी वंश का जो अध्ययन होता है उनको जीनियोलॉजी कहते हैं। फिर गायनेकोलॉजी स्त्री संबंधी रोगों का अध्ययन। जियोपॉलिटिक्स भौगोलिक विशेषताओं के आधार पर राजनीतिक जीवन का अध्ययन। जियोलॉजी में जियोलॉजी ये वाला जियोलॉजी है यानी भूगर्भ विज्ञान जिसे कहते हैं, तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना का अध्ययन। गैस्ट्रोनॉमी अच्छा भोजन पकाने और खाने की कला जो है गैस्ट्रोनॉमी होती है। फिर जियोनॉमी पृथ्वी की भौतिक स्थितियों का अध्ययन जियोनॉमी कहलाता है। फिर जियोनॉनी पृथ्वी की बनावट। जियोनॉ जियोग्नॉसी भूतत्वों का अध्ययन, जो भी हमारे जो है भूतत्व पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं, उनका अध्ययन जियोग्नॉसी में किया जाता है। फिर हेजियोलॉजी संतों के जीवन, जो साधु संत होते हैं इनके जीवन का जो है अध्ययन जो कहलाता है वो इनके लिखे साहित्य है, संतों के जीवन साहित्यों का अध्ययन जो है हेजियोलॉजी कहलाता है। फिर हेमेटोलॉजी, जहाँ भी हीम वर्ड जुड़ जाएगा वहाँ समझ लीजिए रक्त से संबंधित है, तो हिमेटोलॉजी जो है रक्त का विज्ञान या रक्त संबंधी रोगों का विज्ञान होता है। हिप हिपियोलॉजी या हिपैटोलॉजी भी इसको कहते हैं, तो यकृत या लीवर, लीवर का जो अध्ययन होता है वो हिपैटोलॉजी में कहते हैं। हिस्टोलॉजी में जो है हमारे ऊतकों या टिश्यू का अध्ययन आता है।
हर्पेटोलॉजी, रेंगने वाले जो सभी जीव जंतु होते हैं जिनको हम रेप्टाइल्स कहते हैं, तो इनके अध्ययन को हर्पेटोलॉजी कहते हैं। हाइड्रोपोनिक्स, बिना मिट्टी के जल के सीधे जल में पौधों की उगाने की जो कला होती है उसको हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। हाइड्रोपैथी, जैसा कि इसका नाम ही से हाइड्रो मतलब क्या, पानी, पैथी मतलब उपचार, तो पानी के द्वारा जो है रोगों के उपचार की तकनीक को हाइड्रोपैथी कहते हैं। और हाइड्रोथेरेपी सूर्य की किरणों से रोगों का उपचार को हाइड्रोथेरापी कहते हैं। होरोलॉजी समय का अध्ययन, मतलब study of time, study of time को हम क्या कहते हैं, होरोलॉजी कहते हैं। इसी प्रकार से होलोग्राफी, तो होलोग्राफी आप जानते हैं लेज़र के सहारे जो है three D, three D stickers आप देखते हैं चिपका रहते हैं कि जो है, तो उन थ्री थ्री डी जो फोटोग्राफी होती है लेज़र की टेक्निक से, उसको हम होलोग्राफी कहते हैं। हाइजीन क्या होता है, हाइजीन का अर्थ ही होता है कि जो साफ सफाई, तो स्वास्थ्य की देखरेख एवं तकनीक का अध्ययन साफ सफाई के माध्यम से। फिर इक्थियोलॉजी, इक्थियोलॉजी में हम मछलियों का अध्ययन करते हैं, study of fish, study of fishes क्या कहलाता है, इक्थियोलॉजी। आइकेनोग्राफी, मुखाकृति या मृण मूर्ति निर्माण कला, मतलब जो किसी को देख के हूबहू उसकी उसकी तरह से जो मूर्ति बनाई जाती है उसको हम आइकेनोग्राफी कहते हैं। आइकॉनोग्राफी, आइकॉनग्राफी, हूबहू किसी की जो है शकल को बनाना आइकोनोग्राफी। कैलोलॉजी, मानव की सुंदरता का अध्ययन जो है, यानी सौंदर्य विज्ञान कहा जाएगा तो कैलोग्राफी। लैरिंगोलॉजी, कंठ नली, जैसे कि मैंने कहा था लैरिंग्स क्या होता है, स्वर यंत्र होता है, तो ये गले में होता है, तो गला तथा कंठनली का जो अध्ययन होता है उसको लैरिंगोलॉजी कहते हैं। फिर लेपिडर पेटोलॉजी में जो है तितलियों एवं पतंगों का अध्ययन किया जाता है। लिम्नोलॉजी में मीठे जल में उगने वाले सूक्ष्म वनस्पतियों का अध्ययन किया जाता है। तो इस प्रकार जो है हमने आज बहुत ही महत्वपूर्ण जो विज्ञान की शाखाएं हैं जो बार बार पूछी जाती परीक्षाओं में, उसको देखा। आप इसमें से जो आपको टफ लग रहे हो वर्ड उसको लिख के उसको नोट्स फॉर्म में नोट कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें से प्रश्न प्रायः आते हैं, चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम देने जाएं, क्वेश्चंस तो इसमें से मिलते ही मिलते हैं। इसलिए आप इसके अलावा आप जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें मैं स्पेसिफिकली साइंस मतलब जूलॉजी और बॉटनी के जो बचे हुए शब्द हैं, ब्रांचेज हैं, उनके बारे में आपको बताऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में, तब तक के लिए नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें, जिससे आपके साथियों और बाकी नीडी स्टूडेंट्स जो हैं उन तक जो है हमारी सीरीज पहुंचे और वो भी जो है लाभ ले सकें इसका। धन्यवाद।